हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे Class 8 Maths का चैप्टर नंबर 6, उसकी एक्सरसाइज 6.1। हमारे चैप्टर का नेम है Cubes and Cube Root। इससे पहले जो हमारा ओल्ड एडिशन था, ये हमारा न्यू एडिशन है जिसके अंदर हमारी एक्सरसाइज 6.1 है। ओल्ड एडिशन में हमारी ये एक्सरसाइज 7.1 थी, उसमें हमारा इस चैप्टर 7 था। सेम क्वेश्चन है 4, आप मैच कर सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज।
क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, which of the following numbers are not perfect cube. इनमें से कौन कौन से नंबर हैं जो हमारे परफेक्ट क्यूब नहीं हैं। हमने इंट्रोडक्शन पार्ट में समझा था कि परफेक्ट क्यूब हमें कैसे पता चलता है कि ये हमारा परफेक्ट क्यूब है। तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट नंबर हमें दे रखा है 216, यानी कि हमारी ये फर्स्ट है, ए फर्स्ट है ये हमारा, ठीक है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये हमारा एक परफेक्ट क्यूब है या नहीं है? तो हम अभी तक जिस हम मेथड से करते आ रहे हैं उसी मेथड से करेंगे, जैसे हमने स्क्वायर और स्क्वायर रूट में भी किया था। अब हम इसको जो है इसका हम प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे। प्राइम जिस जितने भी इसके फैक्टर्स आएंगे उसी से हमें पता चलेगा कि ये हमारा परफेक्ट क्यूब है या नहीं। स्टार्ट करेंगे 2 से, 2 1 जा 2, दो डिजिट एक साथ लेंगे तो 0, 2 8 जा 16, फिर 2 से करेंगे टू, टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट, फिर से 2 से करेंगे टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, थ्री से करेंगे थ्री सेवन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन और थ्री वन ज़ा थ्री। अगर आपने इंट्रोडक्शन पार्ट देखा होगा तो आपको ये मैंने उसमें समझाया था, जब हमारा ग्रुप बन जाता है 3 3 का तो इट मीन्स वो हमारा एक परफेक्ट क्यूब है। इसमें 2 का भी 3 का ग्रुप बन रहा है और 3 का भी 3 का ग्रुप बन रहा है। अगर इसमें एक यहाँ पे कम होता, ठीक है, तो ये फिर हमारा परफेक्ट क्यूब नहीं होता, लेकिन हमारा ये इसमें 3 3 का ग्रुप बन रहा है, इट मीन्स ये हमारा एक परफेक्ट क्यूब है। हमें सिर्फ इसमें यही देखना होता है, जब भी हम इसके प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं और जो उसके फैक्टर्स आते हैं, प्राइम फैक्टर्स जो आते हैं इसके, अगर उसमें 3 3 का ग्रुप बन रहा है तो ये हमारा एक परफेक्ट क्यूब है, ठीक है। तो 216 is a perfect cube. इसमें आप इससे पहले एक लाइन और लिख सकते हैं, आप ये लिख सकते हैं इसमें, यहाँ पे पहले अब इसको कर लो 216, इसके सामने लिख लो इक्वल 2 into 2 into 2 into 3 into 3 into 3। इस तरीके से लिखने के बाद यहाँ पे आप नीचे अंडरलाइन कर दो जो ग्रुप बन रहा है, और साथ में लिख दो clearly the prime factors of 216 can be grouped into Triples of equal factors, equal factors आ रहे हैं ना इसके, and no factor is left over. ये वाला साइन लगाना आपने, so that 216 is a perfect cube. इस टाइप से जो है आप इसको लिखना, ठीक है। तो जो जो भी हमारे परफेक्ट क्यूब आएँगे उसमें आपने सारा जो है इसी टाइप से लिखना है, बस यहाँ पे जो भी नंबर होगा उसको आपने चेंज कर देना, और यहाँ पे भी, ठीक है। और जो परफेक्ट क्यूब नहीं होंगे उसमें कैसे लिखना है वो भी मैं आपको बता दूंगी। अब हम इसका सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड है हमारा 128। इसको भी इसी तरीके से करेंगे, 2 से स्टार्ट करेंगे, 2 6 जा 12, 2 4 जा 8, फिर 2 से करेंगे, 2 3 जा 6, 2 2 जा 4, फिर से 2 से करेंगे, 2 1 जा 2, 2 6 जा 12, 2 8 जा 16, 2 4 जा 8, 2 2 जा 4 और 2 1 जा 2। देखेंगे इसमें 1 2 3, 1 2 3 और एक 2 जो है वो हमारा लेफ्ट बच रहा है। तो इसमें जो हमारे फैक्टर्स बन रहे हैं prime factors, 2 into 2 into 2 एक ग्रुप बन रहा है, फिर 2 इंटू 2 इंटू 2 दूसरा भी ग्रुप बन रहा है, लेकिन एक 2 जो है वो हमारा लेफ्ट है, ठीक है। तो इसमें हम लिखेंगे नाउ, इसको हम लिखेंगे now if we try to group, देखो इसमें एक लेफ्ट बच रहा है ना, तो it means ये हमारा एक परफेक्ट क्यूब नहीं है, क्योंकि कोई भी लेफ्ट नहीं बचना चाहिए। Now if we try to group together triples of equal factors, we are left with a single factor 2. So 128 is not a perfect cube. अब देखो ये जो मैंने यहाँ पे ये पूरी जो स्टेटमेंट, ये लाइन लिखी है, अब हो सकता है कि आपकी टीचर कुछ और लिखवाए तो आप वो भी लिख सकते हो, लेकिन लास्ट में आपका ये तो ज़रूर आएगा ठीक है, ये आपका ज़रूर आएगा कि ये परफेक्ट क्यूब है या नहीं है। तो आपको ये हर एक में बताना है कि ये परफेक्ट क्यूब है या नहीं है। ठीक है, थर्ड देखते हैं इसमें, थर्ड है हमारा थाउजेंड। ठीक है, अब इसका हम कर लेते हैं इसी तरीके से, टू से स्टार्ट करेंगे फाइव हंड्रेड, फिर टू से करेंगे टू फिफ्टी, फिर टू से करेंगे वन सेवेंटी फाइव। अब फाइव से करेंगे, यहाँ पे फाइव है ना, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और ये बन जाएगा टू से चले जाएगा फाइव फाइव ज़ा, यहाँ पे हमारा आएगा टू वन जा टू और टू टू जा फोर और टू फाइव ज़ा टेन। अब हम इसको फाइव से करेंगे, फाइव टू जा टेन और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। अब फिर से फाइव से करेंगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और फाइव वन जा फाइव। तो इसके क्या प्राइम फैक्टर्स बन रहे हैं, two into two into two, five into five into five, यानी कि इसका जो है एक ये हमारे जो ग्रुप बन रहे हैं थ्री थ्री के, इट मीन्स ये हमारा परफेक्ट क्यूब है। ठीक है, और इसके अंदर हम ये वाला जो है लिखेंगे क्योंकि हमारा परफेक्ट क्यूब के लिए है। इसमें लिखेंगे clearly the prime factors of one thousand can be grouped into the triple of equal factors and no factor is left over. और उसके बाद लिखेंगे so thousand is a perfect cube. ठीक है, थाउजेंड हमारा परफेक्ट क्यूब बन गया। ठीक है, अब हम देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट कि वो हमारा परफेक्ट क्यूब है या नहीं है। फोर्थ है हंड्रेड, हंड्रेड है तो हम इसको टू से करेंगे, टू फाइव ज़ा टेन ज़ीरो, फिर टू से करेंगे टू टू ज़ा फोर और फाइव, टू फाइव ज़ा टेन ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और फाइव वन ज़ा फाइव। इसमें देखो सिर्फ एक पेयर बन रहा है, सिर्फ टू टू के, ग्रुप नहीं बन रहा थ्री थ्री का, तो इट मीन्स ये हमारा परफेक्ट क्यूब नहीं है। ठीक है, और जब हमारा परफेक्ट क्यूब नहीं होगा तो हम इसके अंदर ये वाली जो है स्टेटमेंट लिखेंगे। Now if we are try to group together triples of equal factor, या फिर हम इसमें एक और लिखते हैं क्योंकि इसमें जो टू टू के पेयर बन रहे हैं ना, तो हम इसमें सिंपल सा लिख देते हैं यहाँ पे, clearly the prime factors of hundred cannot be grouped into triples of equal factors.
जो हमारे परफेक्ट क्यूब नहीं होंगे उसमें आप चाहे तो ये वाली लिख लेना, अगर आपको ये इजी लगती है लाइन तो अब ये लिख लेना। किसी के लिए भी जो हमारा परफेक्ट क्यूब नहीं होगा उसमें अब ये लाइन भी लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद हम फिफ्थ देखते हैं। अब फिफ्थ में है हमारा नंबर 46656। इसको भी इसी तरीके से कर लेंगे, थोड़ा नंबर हमारा बड़ा है। टू से स्टार्ट करेंगे, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, टू फोर जा सॉरी टू एट जा सिक्सटीन। फिर से टू से करेंगे, टू वन जा टू, टू वन जा टू, वन इधर चला जाएगा हमारा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, वन इधर चला जाएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, इधर चला जाएगा वन, सिक्सटीन, टू एट जा सिक्सटीन, फिर टू थ्री जा टू टू जा। आप फिर से टू से करेंगे, टू टू जा टू नाइन जा टू वन जा टू सिक्स जा। आप फिर से टू से करेंगे, टू वन जा टू फोर जा टू फोर, यहाँ पे हमारा वन चलेगा, टू फाइव जा टेन, टू एट जा सिक्सटीन। फिर से टू से करेंगे, टू सेवन जा टू टू जा टू नाइन जा। अब ये नाइन आ गया ना इधर, तो अब जो है हम इसको, अब हम इसको थ्री से करेंगे, ठीक है। थ्री थ्री जा थ्री टू जा सिक्स, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री थ्री जा नाइन। फिर से थ्री से करेंगे, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और थ्री वन जा थ्री। फिर से थ्री से करेंगे, थ्री टू जा, यहाँ पे आ जाएगा सिक्स और यहाँ पे टू चला जाएगा, टू, अ, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। फिर थ्री से करेंगे, थ्री नाइन जा, फिर थ्री वन जा, थ्री थ्री जा और थ्री वन जा। काफ़ी सारा हो गया इसमें। देखते हैं हम कितने हैं, टू कितने हैं इसमें, one two three four five six, six तो टू है इसमें, one two three four five six, six और थ्री है। तो इसमें बहुत ईजिली जो है हमारा ग्रुप बन जाएगा। Two into two into two, two into two into two, पहले तो ये बन गया हमारा टू, टू का ग्रुप, दो बन गए। Three into three into three, three into three into three, अब ये भी ग्रुप बन गए, ठीक है। तो इट मीन्स ये हमारा एक परफेक्ट क्यूब है क्योंकि इसमें कुछ भी लेफ्ट नहीं बचा। तो ये हमारा जो है एक परफेक्ट क्यूब है। तो आप इसमें लिख दो इस टाइप से, clearly the prime factors of 46656 can be grouped. ये हमारा ग्रुप में आ रहा है into prime factors and no factor is left over, left over. So 46656 is a perfect cube. ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 2 में हमें क्या बोला है? क्वेश्चन नंबर 2 देखो, find the smallest number by which each of the following must be multiplied to obtain the perfect cube. अब हमें इन नंबर्स के लिए एक ऐसा स्मॉलेस्ट नंबर चाहिए जिससे हम इसको मल्टीप्लाई करें, इसको हम मल्टीप्लाई करें और हमारा एक परफेक्ट क्यूब बन जाए। इन सबके साथ हमें एक नंबर को जो है वो मल्टीप्लाई करना है और वो नंबर कौन सा होगा वो ही हमें जो है इसमें फाइंड करना है। सेम उसी प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से हम इसको करेंगे। अगर आपने इंट्रोडक्शन वीडियो देखा है तो आपको ये जल्दी समझ आ जाएगा। साथ में मैं आपको क्वेश्चन नंबर 3 भी बता देती हूँ। सेम क्वेश्चन नंबर 2 के जैसा है। इसमें हमें मल्टीप्लाई का बताया हुआ ना कि हमें एक ऐसा नंबर पता चले जिससे हम इसको मल्टीप्लाई करें, हमारा परफेक्ट क्यूब बन जाए। सेम इसी तरीके से हमें एक यहाँ पे एक ऐसा नंबर फाइंड करना है जिससे हम इसको डिवाइड करें और हमारा ये परफेक्ट क्यूब बन जाए। ठीक है, तो दोनों क्वेश्चन हम साथ में ही करते हैं। तो फर्स्ट नंबर हमें दे रखा है 243। प्राइम फैक्टर्स निकाल लो। 2 3 से जाएगा ये, 3 8 जा 24, 3 1 जा 3, 3 2 जा 6, 3 7 जा 21, 3 9 जा 27, 3 1 जा 3 3 जा 9, 3 1 जा 3। कितने बन रहे हैं इसमें? एक का तो ग्रुप बन रहा है पर एक का ग्रुप नहीं बन रहा। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे इसके आगे 243 is equal to 3 into 3 into 3, 3 into 3। अब एक ग्रुप बन रहा है इसमें, एक नहीं बन रहा, इसका मतलब ये परफेक्ट क्यूब नहीं है। अब हमें ये चीज़ पता चल गई। अगर ग्रुप बन रहा होता तो ये परफेक्ट क्यूब होता, ये परफेक्ट क्यूब नहीं है इस क्वेश्चन में, तभी तो हमें इन्होंने हमें परफेक्ट क्यूब बनाने के लिए बोला है। तो ये हमारा एक परफेक्ट क्यूब नहीं है। तो परफेक्ट क्यूब बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमारे पास एक 3 कम है, तो जो हमारे पास 3 कम है हमें इस नंबर को उसी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये हमारा एक परफेक्ट क्यूब बन जाएगा। तो हम पहले उसके लिए लिखेंगे clearly to make it a perfect cube it must be multiplied by थ्री। तो two forty three into three, ठीक है। वैसे तो इन्होंने हमें करके बताने के लिए नहीं बोला कि आप करके बताओ, सिर्फ वो नंबर फाइंड करना है। तो हमने वो नंबर फाइंड कर लिया कि अगर हमें इसको टू फोर्टी थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा परफेक्ट क्यूब होगा। सभी क्वेश्चंस में हम ऐसे ही करेंगे, जो भी हमारा इनकम्प्लीट ग्रुप होगा उसी नंबर से हम उसको मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लाई करके हमें दिखाना नहीं है, बस वो नंबर हमें फाइंड करना है। सेकंड है हमारा टू फिफ्टी सिक्स। अब टू फिफ्टी सिक्स को टू से कर लेंगे। टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू एट जा सिक्सटीन, टू सिक्स जा टू फोर जा टू थ्री जा टू टू जा, उसके बाद टू से टू वन जा टू सिक्स जा टू एट जा टू फोर जा और टू टू जा और टू वन जा। देखिए कितने टू आए हैं हमारे, one two three four five six seven eight, eight आए हैं, ठीक है। तो two fifty six is equal to two into two into two, two into two into two और टू इंटू टू, यानी कि इसका और इसका तो ग्रुप बन रहा है, पर ये जो है वो हमारा इनकम्प्लीट ग्रुप है। इसका मतलब टू फिफ्टी सिक्स को हमें टू से ही मल्टीप्लाई करना होगा क्योंकि इसमें एक टू कम है। तो सेम वही स्टेटमेंट हम यहाँ पे लिख लेंगे, clearly to make it a perfect cube it must be multiplied by two, ठीक है। थर्ड देखते हैं, थर्ड है इसमें सेवेंटी टू। सेवेंटी टू को टू से स्टार्ट करते हैं, टू थ्री जा टू सिक्स जा, थ्री से कर लो इसको, आप थ्री से भी कर सकते हो टू से भी, थ्री से थ्री वन जा और थ्री टू जा, फिर टू सिक्स जा, फिर टू थ्री जा, फिर थ्री वन जा। कितने टू आए, वन टू थ्री, लेकिन थ्री जो है वो सिर्फ टू ही है। तो seventy two is equal to two into two into two और थ्री इंटू थ्री, इसमें एक थ्री जो है वो कम है, तो इट मीन्स हमें सेवेंटी टू को थ्री से ही मल्टीप्लाई करना होगा। तो सेम वही वाली स्टेटमेंट हम जो है यहाँ पर ये वाली लिख लेंगे, clearly to make it perfect cube it must be multiply by three, ठीक है, थ्री लिख देना उसमें आप, क्योंकि एक थ्री जो है इसमें वो कम है। फोर्थ देखो, फोर्थ में है हमारा नंबर सिक्स सेवन फाइव, इसी तरीके से करो इसको, सिक्स सेवन फाइव, ये जाएगा हमारा, स्टार्टिंग में हम इसको फाइव से कर लेते हैं क्योंकि पीछे फाइव है ना, फाइव वन जा फाइव, वन इधर चला जाएगा सेवनटीन बन जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन इधर चला जाएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फिर से फाइव से कर लो, फाइव टू जा टेन और फाइव सेवन जा नहीं, फाइव टू ज़ा टेन, थ्री ज़ा चला जाएगा, हाँ फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फिर थ्री से कर लो, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा और थ्री वन ज़ा। अब इसमें थ्री का तो ग्रुप बन रहा है पर फाइव का नहीं बन रहा, तो six seven five is equal to three into three into three और फाइव इंटू फाइव, तो एक फाइव जो है इसमें कम है, तो इसका मतलब हमें सिक्स सेवेंटी फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा ये परफेक्ट क्यूब बन जाएगा। ठीक है, तो वही वाली जो स्टेटमेंट है वही लिखना, clearly to make it a perfect cube it must be multiply by five, यहाँ पे फाइव का होगा। ठीक है, अब हम देखेंगे लास्ट है इसका फिफ्थ। फिफ्थ में हमें कौन सा नंबर दे रखा है, हंड्रेड। हंड्रेड को करेंगे, सीधा टेन से भी कर सकते हो, टू से कर लेते हैं फिफ्टी, फिर टू से ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव से फाइव, फिर फाइव से वन। इसमें देखो, इसमें तो सिर्फ टू टू का बन रहा है, एक भी नहीं बन रहा। Hundred is equal to two into two and five into five, तो इसमें भी हम सेम लिख लेंगे इसी तरीके से, clearly to make, make it a perfect cube it must be multiply by two into five. हमने यहाँ पे टू इंटू फाइव क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे भी एक टू कम है और यहाँ पे भी एक फाइव कम है, तो हमें टू और फाइव इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे टेन, यानी कि हमें इसको परफेक्ट क्यूब बनाने के लिए हंड्रेड को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तब ये हमारा परफेक्ट क्यूब बनेगा। टेन कैसे आया, क्योंकि यहाँ पे हमारा एक टू कम है और यहाँ पे हमारा एक फाइव कम है, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया हमने, यहाँ पे लिख दिया टेन। तो वही नंबर ही हमें फाइंड करना है कि कौन सा नंबर है जिसको इससे मल्टीप्लाई करने पे हमारा ये परफेक्ट क्यूब बन जाए, तो वो नंबर है हमारा टेन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इसका जो थर्ड है वो भी हम इसी तरीके से करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड सेम इसी तरीके से करना है हमें। उसमें हमें बस डिवाइड के बारे में बोला गया है कि हमें एक ऐसा नंबर फाइंड करना है जिससे हम इसको डिवाइड करें तो हमारा परफेक्ट क्यूब बन जाए। जैसे कि हमारा फर्स्ट नंबर है एटी वन। अगर हम एटी वन का प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं तो इसके प्राइम फैक्टर जो निकलते हैं three twenty seven, three nine, फिर थ्री थ्री, फिर थ्री वन। ठीक है, तो इसके क्या बने एटी वन के, three into three into three into three. अब इसमें जो है एक थ्री जो है वो हमारा, जैसे इसमें थ्री का तो ग्रुप बन रहा है लेकिन ये थ्री जो है हमारा एक एक्स्ट्रा है, एक्स्ट्रा है ये हमारा। मल्टीप्लाई में क्या हो रहा था, एक जो नंबर होता था वो हमारा कम पड़ जाता था, ठीक है, यानी कि उसमें हमारे जो प्राइम फैक्टर बनते थे ना वो इस तरीके से बन रहे थे ऐसे, यानी कि एक का ग्रुप बनता था और एक जो नंबर होता था वो हमारा कम पड़ जाता था। लेकिन इसमें क्या हो रहा है कि एक नंबर ये हमारा एक्स्ट्रा आ रहा है। अगर इस नंबर से, इस थ्री से हम एटी थ्री को थ्री से अगर हम इन दोनों को डिवाइड कर दें तो फिर ये हमारा एक परफेक्ट क्यूब बन सकता है, ठीक है। तो डिवाइड वाले में क्या होगा, हमारा एक नंबर ना एक्स्ट्रा आया करेगा, जब भी मतलब सारे ग्रुप बन जाएंगे उसमें से एक नंबर हमेशा एक्स्ट्रा हुआ करेगा। तो इसमें भी हमने लिखना तो वैसे ही है, लेकिन हमें इसमें इस टाइप से करके दिखाना है। इसी टाइप से लिखेंगे क्लियरली, उसमें हम मल्टीप्लाई लिख रहे थे, इसमें हम डिवाइड लिखेंगे। Clearly to make it a perfect cube it must be divided, ठीक है, डिवाइड करना ना इसमें, डिवाइडेड बाय थ्री। जो भी एक्स्ट्रा नंबर होगा आपने वो यहाँ पर लिख देना है सभी में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है नंबर क्या है हमारा वन ट्वेंटी एट। वन ट्वेंटी एट को कर लो, टू से कर लो सिक्स फोर, फिर टू से कर लो थ्री टू, फिर टू से कर लो वन सिक्स, फिर टू से एट, फिर टू से फोर, फिर टू से टू और टू से वन। अब देख लो इसमें one two three, one two three, अब ये टू जो हमारा एक्स्ट्रा बच रहा है तो इसी से हमें जो है इसको डिवाइड करना, बस हमें बताना है, करके नहीं दिखाना। तो जो स्टेटमेंट मैंने ऊपर लिखी है वही स्टेटमेंट आपको लिखनी है, बस यहाँ पे थ्री की जगह आप टू आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो थर्ड है हमारा नंबर है वन थर्टी फाइव, तो इसको हम करेंगे वन थर्टी फाइव, थ्री से कर लो पहले, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिर थ्री से कर लो थ्री वन ज़ा थ्री फाइव ज़ा, फिर से थ्री से थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिर फाइव से फाइव वन ज़ा फाइव। देखो ये तो ग्रुप बन रहा है लेकिन ये हमारा एक्स्ट्रा आ रहा है, तो हमें इसको इसी से डिवाइड करना है। तो हम जब स्टेटमेंट लिखेंगे उसमें लिखेंगे by five, three into three into three, five into नहीं सिंगल फाइव है, ये हमारा एक्स्ट्रा है, तो इससे हम इसको डिवाइड करेंगे। और स्टेटमेंट में आपको यहाँ पे अब फाइव लिखना है। फोर्थ वाला पार्ट देखते हैं। फोर्थ में नंबर हमें दे रखा है वन नाइन्टी टू। वन नाइन्टी टू को कर लो टू से, टू नाइन ज़ा एटीन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फोर ज़ा टू एट ज़ा टू टू ज़ा टू फोर ज़ा टू वन ज़ा टू टू ज़ा टू सिक्स ज़ा टू थ्री ज़ा और थ्री वन ज़ा। पता चल रहा है थ्री एक्स्ट्रा है।
वन नाइन्टी टू कितने टू हैं? One two three four five six, one two three four five six और एक थ्री हमारा एक्स्ट्रा है। ठीक है, तो यही वो नंबर है थ्री, तो यही स्टेटमेंट लिखना और यहाँ पर अब थ्री ही आएगा। लास्ट देखते हैं इसका फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट है इसका सेवन ज़ीरो फोर। सेवन ज़ीरो फोर को कर लेते हैं, टू से स्टार्ट करेंगे, टू थ्री ज़ा टू फाइव ज़ा टू टू ज़ा, फिर से टू से कर लो, टू वन ज़ा टू सेवन ज़ा फोर्टीन और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर से टू से कर लो, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा टू फोर ज़ा टू टू ज़ा टू टू ज़ा टू वन ज़ा टू वन ज़ा, सीधा इलेवन से करो, इलेवन वन ज़ा इलेवन, तो इलेवन इसमें एक्स्ट्रा है, one two three four five six seven zero four, two into two into two, six time है ना, two into two into two और ये एक इलेवन हमारा एक्स्ट्रा है, तो इसी इलेवन से हमने इसको डिवाइड करना है। यही वाली स्टेटमेंट लिखना। अब इसकी जगह यहाँ पर आ जाएगा इलेवन। ठीक है, तो ये हो गया हमारा question number third. Last question देखते हैं इस एक्सरसाइज का, question number four. Question number four देखो, क्वेश्चन नंबर फोर है, Parikshit makes a cuboid two plastines of side five centimetre, two centimetre and five centimetre. How many such cuboids will he need to to form a cube. अब परीक्षित ने जो है एक क्यूबॉइड बनाया है जिसकी यहाँ पे मेजरमेंट दे रखी है फाइव सेंटीमीटर, टू सेंटीमीटर और फाइव सेंटीमीटर। तो अब परीक्षित जो है इन क्यूबॉइड से, और एक क्यूबॉइड तो उसने बना लिया, और कितने क्यूबॉइड्स उसको चाहिए एक पूरा क्यूब बनाने के लिए, यानी वो क्यूबॉइड से ना एक क्यूब बना रहा है। एक क्यूबॉइड उसने बना लिया, क्यूबॉइड हमारा इस शेप में होता है, ठीक है, इस टाइप से हमारा क्यूबॉइड होता है, और उसकी मेजरमेंट जो है उन्होंने हमें यहाँ पर दे रखी है, और हमें इन क्यूबॉइड्स को जोड़ जोड़ कर परीक्षित को एक जो है क्यूब बनाना है। तो उसी के लिए उन्होंने बोला है कि हमें कितने क्यूब चाहिए होंगे एक पूरा, how many such cuboid, हमें कितने क्यूबॉइड्स चाहिए होंगे एक क्यूब बनाने के लिए। ठीक है, तो जो उसने एक क्यूबॉइड बनाया उसी से हम इसका पता लगाएंगे। आपको क्वेश्चन समझ में आ गया, परीक्षित ने क्या बनाया है, क्यूबॉइड बनाया है। तो हम लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ द क्यूबॉइड।
क्या वॉल्यूम है उसका? Five into two into five, ठीक है, ये उसका वॉल्यूम है। अब उसको क्यूब बनाने के लिए क्यूबॉइड्स को जोड़ जोड़ के वो क्यूब बनाएगा। तो to make it a cube we required, देखो एक चीज़ अब यहाँ पे आप देखो, जब हम किसी भी नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं उसके बाद वो हमारा ग्रुप में आता है, यानी कि अगर हमारे पास ये नंबर दे रखा है तो five into five into five होगा तभी ये ग्रुप बनेगा, two into two into two होगा तभी ये ग्रुप बनेगा, यानी कि फाइव का क्यूब और टू का क्यूब बनेगा। लेकिन यहाँ पे हमें एक फाइव कम दे रखा है और यहाँ पे हमें टू जो टू हैं वो कम दे रखे हैं। तो इसका मतलब यही है कि हमें, अ, प्र-, परीक्षित को क्यूब बनाने के लिए क्यूबॉइड से यहाँ पे एक फाइव और टू, टू की उसको और रिक्वायरमेंट होगी, यानी कि अगर उसके पास दो टू और हों और एक फाइव और हो तो वो एक क्यूब बना सकता है काफ़ी सारे क्यूब, क्यूबाइड को जोड़कर। तो वो कितने क्यूबॉइड्स होंगे, इनको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, टू टू जा फोर और फोर फाइव जा ट्वेंटी, यानी कि उसको जो है ट्वेंटी सच क्यूबॉइड्स को वो जोड़कर एक क्यूब बना सकता है। ठीक है, volume of the cuboid to make it a cube require twenty cuboids. यही हमें इसके अंदर बताना था। उसने एक क्यूबॉइड तो बना लिया था, लेकिन वो क्यूबॉइड्स को जोड़ जोड़ कर एक क्यूब बनाना चाहता था। अगर उसके पास ट्वेंटी क्यूब, क्यूबॉइड और होते हैं तो वो एक क्यूब बना लेगा। तो हमें पता है इससे ऐसे ही चला कि जो हमारे पास नंबर कम है, अगर वो नंबर हमें मिल जाए, जैसे इसमें एक फाइव कम है और यहाँ पे दो टू कम है, अगर वो हमें मिल जाए जो कि हमने यहाँ लिखा है, तो वो अपने क्यूबॉइड्स बना सकता है, यानी कि ट्वेंटी क्यूबॉइड से क्यूब बन जाएगा। तो यहाँ पर हमारा जो एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगने पे प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.
हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे Class 8th Maths का चैप्टर नंबर सिक्स करेंगे हम, cube and cube roots. Hello student, मुझे ना वाकई में समझ नहीं आ रहा अभी भी। हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे Class 8 Maths का चैप्टर नंबर सिक्स, उसकी एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन। हमारा चैप्टर है क्यूब।
हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे Class 8 Maths का चैप्टर नंबर 6, उसकी एक्सरसाइज 6.1। हमारे चैप्टर का नेम है Cubes and Cube Root। इससे पहले जो हमारा ओल्ड एडिशन था, ये हमारा न्यू एडिशन है जिसके अंदर हमारी एक्सरसाइज 6.1 है। ओल्ड एडिशन में हमारी ये एक्सरसाइज 7.1 थी, उसमें हमारा इस चैप्टर 7 था। सेम क्वेश्चन है 4, आप मैच कर सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 6.1।